तो यहाँ पे जो हमारी एप्लीकेशन है वो फ़ोन में इंस्टॉल हो चुकी है। अब मैं इसे यहाँ क्लोज कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि जो मेरी सेकंड सिम थी उस पर कोई भी internet डाटा पैक नहीं है। तो यहाँ पे अब मैं क्या करूँगा कि मैं इसे सेकंड सिम पे अब सिलेक्ट कर दूंगा और उसके बाद आपको मैं दिखाता हूँ कि यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन या वेबसाइट जो डाटा कंज्यूम करती है वो वर्क ही नहीं कर रही है। तो यहाँ पे अब मैं सीधे जाऊँगा अपने क्रोम ब्राउज़र पे और वहाँ पे मैं आपको जो ये वेबसाइट्स हैं इन्हें ओपन करके दिखाऊंगा। बट आप सबसे पहले ऊपर ही देख सकते हैं नो internet कनेक्शन शो हो रहा है। अब मैं जैसे ही किसी भी यहाँ पे वेबसाइट पे क्लिक करूंगा तो वो ओपन नहीं होगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बहुत सा टाइम लेगी और ये ओपन नहीं हो रही है। यहाँ पे मैं अलग-अलग वेबसाइट्स को भी ट्राई कर रहा हूँ तो ये ओपन नहीं हो रही है। तो अब हम सीधा चलते हैं अपनी एप्लीकेशन की ओर और उसे करते हैं ओपन। तो जैसे मैंने अपनी एप्लीकेशन को ओपन किया है, यहाँ पे आपको सबसे पहले यस क्लिक करना है। यस क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि आप कैसे इसे अनेबल कर सकते हैं।
रोज नए वीडियोस देखें और सीखें कुछ नया हर दिन। डाउनलोड करें सीखो ऐप।